और देखिए, शाहजहांपुर के जिलाधिकारी धर्मेंद्र प्रताप सिंह ने विभिन्न जन कल्याणकारी योजनाओं के सत्यापन और पात्रों को उनका लाभ दिलाने के लिए प्रति दो न्याय पंचायत पर एक नोडल अधिकारी की तैनाती की है, जो हर गुरुवार को शाम चार बजे ग्राम चौपाल लगाकर ग्रामीणों की समस्या सुनेंगे और संबंधित अधिकारी को सौंपने के निर्देश दिए हैं। जिलाधिकारी ने बताया कि जिले में एक सौ इकहत्तर धान क्रय केंद्रों पर धान की खरीद शुरू की जाएगी, जिसके लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया और सत्यापन का कार्य शुरू किया जा चुका है। जिलाधिकारी धर्मेंद्र प्रताप सिंह ने Network10 से खास बातचीत की है कि शासन के निर्देशानुसार धान खरीद में पारदर्शिता लाने के सख्त निर्देश जारी किए गए हैं। बिचौलियों द्वारा धान खरीदने में गड़बड़ी पाए जाने पर मुकदमा दर्ज कर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। सुनिए।
उत्तर प्रदेश सरकार की जो महत्वपूर्ण योजनाएँ हैं, महत्वाकांक्षी योजनाएँ हैं, जन जन तक उनको पहुँचाने के लिए आपका जो एक प्रोग्राम अभी आपने शुरू किया है ग्राम चौपाल, कैसे उसको लागू किया जाएगा?
बेसिकली हम लोगों ने क्या किया है कि जो शासन की योजनाएँ हैं उनको गाँव वालों को बताने के लिए, जो योजनाएँ चल रही हैं उनकी क्वालिटी कैसी है, उस क्वालिटी को चेक करने के लिए और बाकी सारी चीज़ों के लिए हम लोगों ने हर दो न्याय पंचायत पे एक जिला स्तरीय अधिकारी, एसडीएम या तहसीलदार, इस प्रकार के अफसरों की ड्यूटियाँ लगाई हैं, जो प्रत्येक बृहस्पतिवार को शाम को चार बजे से छः बजे के बीच में गाँव में जाके बैठेंगे, गाँव वालों से बात करेंगे, उनकी शिकायतों को सुनेंगे। वहाँ जो भी योजनाएँ चल रही हैं, स्कूल है, आंगनवाड़ी है, पंचायत घर है, पंचायत सहायक है, रोजगार सेवक है, सभी के बारे में एक जाँच करेंगे, स्कूलों की स्थिति को देखेंगे, अमृत सरोवर को देखेंगे, प्रधानमंत्री आवास योजना को देखेंगे, सब कुछ करके एक 20 पन्ने का हम लोगों ने एक प्रोफार्मा तैयार किया है, जिसपे वो रिपोर्ट अगले दिन प्रस्तुत करेंगे, जिसके आधार पे आगे हम लोग कार्रवाई करेंगे। ये एक प्रयास है शासन को जो है गाँव वालों तक और गाँव के लोगों तक पहुँचाने का। जो अफसरों के लिए हम लोगों ने प्रोफार्मा बनाया है उसकी ये खास बात है कि कौन से ऐसे अपात्र लोग हैं जो योजनाओं का गलत लाभ पा रहे हैं उनके बारे में है, और जो पात्र छूट गए हैं लोग उनके बारे में एक जाँच करके उसी प्रोफार्मे में नाम लिखना है। और जैसे ही हमारे पास सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, संबंधित विभागों के माध्यम से जो भी पात्र लोग छूटे हैं उनको इन योजनाओं का लाभ पहुँचाया जाएगा और अपात्रों के नाम काटे जाएँगे।
सर, जनपद में एक अक्टूबर से धान खरीद भी शुरू हो चुकी है, क्या कुछ दिशा निर्देश शासन का क्या कुछ यहाँ पर इस इस बार रहने वाला है, कितनी खरीद होने वाली है, किस तरीके की व्यवस्थाएँ शाहजहांपुर जनपद में की गई हैं?
धान खरीद के लिए हम लोगों ने एक सौ इकहत्तर केंद्र अभी स्टार्ट किए हैं और तीन लाख पंद्रह हजार मीट्रिक टन का हमारा टारगेट है। सभी केंद्रों की जाँच कराई जा रही है, अधिकांश केंद्र खुल गए हैं और वहाँ पे लोगों की मौजूदगी है। हमारा जो भी सामग्री होती है, जो वहाँ पे सुविधाएँ होती हैं, वो सुविधाएँ प्रदान कर दी गई हैं। लेकिन अभी चूँकि धान में नमी थोड़ी ज़्यादा होने के कारण अभी खरीद में उतनी तेजी नहीं आ रही है। हम लोगों का दो उद्देश्य है, एक तो जो भी किसान आता है धान बेचने के लिए उसको समुचित दाम मिले और उसकी धान की खरीद हो। दूसरा, जो बिचौलिए और अन्य लोग जो ऊपर से धान को खरीद लेते हैं और उसको इधर का उधर ब्लैक मार्केटिंग और सारी चीज़ें करते हैं, इसमें मैं सभी अफसरों की मीटिंग बुला करके मेरी ओर से ये निर्देश दिया जा चुका है कि इसको कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और इसमें एफआईआर दर्ज करा करके जो भी जिम्मेदार होगा उसको जेल भेजा जाएगा।
कोई भी गड़बड़ी किसी भी योजना को लेकर के बर्दाश्त नहीं की जाएगी, ऐसे सख्त दिशा निर्देश शाहजहांपुर जिलाधिकारी धर्मेंद्र प्रताप सिंह की ओर से जारी किए गए हैं और लगातार शासन की योजनाओं को धरातल पर पहुँचाने के प्रयास जारी हैं। शाहजहांपुर से Network10 के लिए अरविंद त्रिपाठी।